पाँच साल होने को जा रहे हैं, वहाँ पर वो क्या अभी तक इलेक्शन नहीं करा पाए। आज हम हंगर इंडेक्स में वन वन हंड्रेड इलेवन नंबर पे हैं। रोड बनाने से नहीं होगा, लो, लोगों को रोज़गार देने से देश चलेगा।
क्या आपको लगता है कि इस बार इलेक्शंस में बीजेपी जीत पाएगी?
नहीं, बीजेपी की सरकार बन जाएगी और ऐसा नहीं है कि क्या नाम है बीजेपी सरकार नहीं बना पाएगी, बना लेगी सरकार। और जो ये लेकिन जो 400 पार का जो इनका जो मेन जो मोटिव लेके चले हैं वो पूरा होना बड़ा मुश्किल दिखता दिख रहा है, क्योंकि आप अगर साउथ को देख लो, साउथ में क्या, साउथ में बीजेपी का मुश्किल है। लेकिन हाँ यह है कि इनका गवर्नमेंट बन जाएगा। पहले पहले जो इनका पहले जो 300 से पार सीट थी, समवेयर अराउंड उसके आसपास होंगे, वो गवर्नमेंट बन जाएगा बीजेपी। लेकिन इस बार विपक्ष मजबूत होगा पहले से।
क्या आपको लगता है कि जो केजरीवाल जो तो अब घोटाले में क्यों चले गए, मतलब अरेस्ट क्यों हो गए फिर ये?
ये तो डिपेंड करता है ना कि उनके ऊपर के भाई अभी तक तो जो चार्जेस है वो कोई अभी फाइल नहीं हुए हैं, चाहे मनीष सिसोदिया जी, चाहे मनीष सिसोदिया जी के ले लो आप, चाहे आप क्या नाम है संजय सिंह को ले लो या आप केजरीवाल जी को ले लो, अभी तक कोई चार्जशीट अगर वो फाइल नहीं कर पा रहे हैं अठारह महीने में, चौबीस महीने में, तो इसका मतलब फेलियर कहीं ना कहीं दूसरी दूसरी साइड है। अगर उनके उनके ऊपर आरोप सिद्ध हो रहे हैं तो उनको अंदर रहने दो उनको। फिर आज उनकी सुप्रीम कोर्ट में केजरीवाल जी की जो सुनवाई चल रही है उनकी अंतरिम जमानत को लेकर, अगर उस अगर उनको लगता है क्या नाम है कि बीजेपी को या ईडी को, तो उनको नहीं मिलनी चाहिए। अगर वो है तो चार्जशीट फाइल करो और उनको जेल में रहने दो।
तो अभी जो राहुल गांधी रायबरेली से लड़ रहे हैं, तो आपको लगता है कि वो रायबरेली से जीत पाएंगे?
बिल्कुल जीतेंगे और जीतना भी चाहिए भाई, उनकी पुश्तैनी सीट है वहाँ पे। सारे जितने भी बड़े बड़े राहुल गांधी जी के परिवार से ही हैं, उन सब ने वहाँ पे क्या नाम है वहाँ से इलेक्शन जीत कर ही वो क्या नाम है लोकसभा में आए हैं और क्या नाम है प्रधानमंत्री तक बने हैं। तो उनके अपने घर की सीट है, वो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जीतेंगे वहाँ से, कोई टक्कर भी नहीं है उनकी।
तो बीजेपी ने जो पिछले दस सालों में जो अपने काम निभाए हैं, जीएसटी लगाया है, तीन सौ सत्तर हटाया है, राम मंदिर बनाया है, वैसे ही वो आगे काम कर पाएंगे अगले कुछ सालों में?
नहीं, जो बीजेपी ने जो काम किया है, क्या काम किया है आप खुद बताओ। धारा तीन सौ सत्तर हटाया, लेकिन लेकिन धारा तीन सौ सत्तर हटाए लगभग लगभग पाँच साल से पाँच साल होने को जा रहे हैं, वहाँ पर वो क्या अभी तक इलेक्शन नहीं करा पाए। आप अगर यूनियन टेरिटरी की बात करें, क्या नाम है लेह लद्दाख की, वहाँ पर क्या हो रहा है? वहाँ पर वहाँ पर लोगों को अपनी सिविल ड्यूटीज़ के लिए क्या नाम है इक्कीस इक्कीस दिन के लिए, एक एक महीने के लिए उनको क्या नाम है आ, फास्टिंग करनी पड़ रही है। आप ये भी तो देखिए ना, उनको फास्टिंग करनी पड़ रही है। रही बात धारा तीन सौ सत्तर, राम मंदिर बनाने से अगर लोगों को रोज़गार मिलता तो क्या हाल क्या हाल होता। आज हम हंगर इंडेक्स में वन वन हंड्रेड इलेवन नंबर पे हैं। हमारी जो मीडिया है आप उसको देखो ना, वो वन फिफ्टी एट नंबर पे है। कहाँ जा रहा है हमारा देश? इससे दो हज़ार इससे तो अच्छा हम दो हज़ार चौदह से पहले थे, कम से कम कोई बात तो होती थी। हम बातें करते हैं पाकिस्तान के उनके लिए, लेकिन पहले 2014 से पहले बातें होती थी चाइना के, चाइना अमेरिका के लेवल पे आते थे हम। आज हम कहाँ हैं? आप खुद सोचो ना, देश कहाँ जा रहा है। परेशान सब हैं, लेकिन बोलना कोई नहीं चाहता।
पर मोदी जी के आने के बाद देश की इकोनॉमी काफ़ी बढ़ी है।
पहले 2014 का आंकड़ा तो उठाओ, जीडीपी कहाँ थी और आज कहाँ है।
आपका पैसा कहाँ जा रहा है पहले आप खुद देखो ना कि कहाँ जा रहा है।
पर दस साल से अगर देखा जाए काफ़ी ग्रोथ तो हुई है इकोनॉमी में।
आप सिर्फ रोड बना रहे हो, रोड बेच रहे हो, इसको ग्रोथ कहोगे क्या? पैंतालीस साल में सबसे ज़्यादा क्या नाम है बेरोजगारी हमारा देश झेल रहा है, आप उसको भी तो देखो ना। रोड बनाने से अगर क्या नाम है वो होता तो अमेरिका सबसे आगे है, लेकिन आज वहाँ पर भी भुखमरी है। रोड बनाने से नहीं होगा, लो, लोगों को रोजगार देने से देश चलेगा, लोगों को शिक्षित करने से चलेगा, हिंदू मुस्लिम करने से नहीं चलेगा देश। क्या आपने हिंदू मुस्लिम करे थे जा रहे हो? आज मोदी जी जो भी भाषण देते क्या कहते हैं कि देश में पहला, कि वो कहते थे कि देश में पहले, देश के संसार में पहला हक क्या नाम है उनका है, हाँ, माइनॉरिटीज़ का। ये जो आपकी एक एक चीज़ चुराए, एक चीज़ लेंगे और उनको दे देंगे, घुसपैठियों को दे देंगे। ये देश के प्रधानमंत्री की भाषा बहुत गलत है, ये ऐसे नहीं बोलना चाहिए। वो देश के एक अच्छे पद पे है, देश को चला रहे हैं, उनको सबके साथ सबके लिए बात करनी चाहिए। अगर बीजेपी ने अपने काम करे हैं तो सिर्फ काम पे वोट मांगे ना। आज भी क्यों वो राम मंदिर हो गया, बन गया, अब सब जा रहे हैं राम जी के दर्शन करने, छोड़ो अब ना, अगला लेकर आओ मुद्दा कि क्या करोगे अगले दस साल पाँच साल देश के लिए, उस पर आके बात करो।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।